चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी economics की सीरीज चल रही थी, इसका पार्ट नंबर सिक्स। ओके, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। अभी तक हम लोग फोर एंड फाइव पार्ट था जिसमें हम लोगों ने देखा था कि इन्फ्लेशन की जो डेफिनेशन क्या होती है, इसके इम्पैक्ट के बारे में देखा था, और हमने देखा था कि जो इन्फ्लेशन है इसका क्या कारण होता है जिस कारण इन्फ्लेशन उत्पन्न होता है, यानी कोई ना कोई तो ऐसा कारण होता होगा जिस कारण मुद्रास्फीति उत्पन्न होती है। और हमने इसका क्लासिफिकेशन किया था कि कारण के आधार पर और दर के आधार पर। अब हम लोग देखते हैं कि जो मुद्रास्फीति है इसकी गणना कैसे की जाती है। आखिर कोई ना कोई तो प्रोसेस होता होगा जिस आधार पर हम कहते हैं कि हमारे देश में मुद्रास्फीति है वो जीरो परसेंट, एक परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट की दर से वृद्धि हो रही है। आखिर ये परसेंटेज, ये रेट कैसे निकाला जाता है? आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। चलिए आज हम लोग इसी बारे में बात करेंगे कि हमारे देश में जो इन्फ्लेशन है वो कैसे निकाला जाता है। ओके, अब देखिए अभी तक मैं आपको एग्जांपल देता था एक वस्तु का। एक वस्तु का कैसे मैं बोलता था कि जो टमाटर है इसका प्राइस दो गुना हो गया, मतलब इसके जो प्राइस है, इसके रेट है वो बढ़ गया। तो क्या एक वस्तु के प्राइस में वृद्धि होने से पूरे देश में मुद्रास्फीति आ जाएगी? ऐसा नहीं है। देखिए जब सामान्यतः सभी वस्तुओं और सेवाओं के मूल्यों में वृद्धि होती है तभी हम उसको क्या कहते हैं, इन्फ्लेशन कहते हैं। एक वस्तु के सिर्फ ऐसा नहीं है जैसे आप लोगों ने सुना होगा कि जो प्याज होता है इसके जो प्राइस होते हैं वो दो से तीन से चार गुना तक बढ़ जाते हैं कभी कभार। तो क्या हम कहेंगे जो हमारे देश में मुद्रास्फीति है वो दो सौ, तीन सौ, चार सौ परसेंट की दर से बढ़ी है? नहीं, ऐसा नहीं है। केवल क्योंकि ये एक वस्तु है ना, केवल एक वस्तु के प्राइस में वृद्धि होने से ऐसा नहीं होता है कि उतनी ही दर हो। ओके, तो हम लोग देखेंगे कि आखिर क्या प्रोसेस होता है कि जिसके कारण हम मुद्रास्फीति निकाल सकते हैं। ओके, तो हमारे देश में दो प्रोसेस अपनाए जाते हैं मुद्रास्फीति को निकालने के लिए। देखिए इसके लिए हम दो इंडेक्स जारी करते हैं, कौन-कौन से, एक डब्ल्यू पी आई और दूसरा सी पी आई। आखिर ये क्या है? देखिए पहले हम लोग यूज़ करते थे डब्ल्यू पी आई का, लेकिन अब हम लोग यूज़ करते हैं सी पी आई का, हम मतलब आर बी आई। तो जब हमारे पास पहले डब्ल्यू पी आई था फिर हम सी पी आई क्यों लेके आए? पहले हम इसके द्वारा जो इन्फ्लेशन रेट था इसी को निकालते थे और इसी को गवर्नमेंट अपनाती थी, लेकिन बाद में इसका यूज़ क्यों करने लगे गवर्नमेंट, इस बारे में भी हम लोग बात करेंगे। आपके दिमाग में आ सकता था कि जब पहले हमारे पास एक इंडेक्स था तो हमें दूसरे इंडेक्स की ज़रूरत क्यों पड़ी। ओके, चलिए हम लोग बात करते हैं कि दो हज़ार चौदह से पहले हम जो हम लोग मतलब आरबीआई, जो आरबीआई थी, आरबीआई क्या है अभी मैंने आप लोगों के लिए बताया था लास्ट वीडियो में कि आरबीआई हमारे देश की सेंट्रल बैंक है, केंद्रीय बैंक है। तो इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है, जो हमारे देश की केंद्रीय बैंक है वो कौन है, आरबीआई। और यही हमारे देश में क्या करती है, मौद्रिक नीतियां जारी करती है। ओके, मौद्रिक नीतियां जारी करती है।
अब देखिए जो आरबीआई थी वो 2014 से पहले अपनी मौद्रिक नीतियों को जारी करने के लिए जो आधार बनाती थी वो किससे बनाती थी, डब्ल्यूपीआई को। लेकिन अब मुख्य सूचकांक उसका क्या हो गया, सीपीआई। कब से? 2014 के बाद से सीपीआई, यानी कि 2014 से आरबीआई किसका उपयोग कर रही है, सीपीआई का। और पहले किसकी करती थी? ये। तो देखिए अगर ऐसे भी पूछा जा सकता है कि किसने ऐसा कहा था या किस कमेटी ने रिकमेंडेशन दी थी, तो एक कमेटी थी जिसके अध्यक्ष कौन थे, उर्जित पटेल। ओके, जो उर्जित पटेल हैं जो आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं, इनके, इनकी अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन हुआ था जिन्होंने कहा था कि हमें डब्ल्यूपीआई की जगह सीपीआई का उपयोग करना चाहिए। ओके, तो आपके दिमाग में ऐसा भी आ सकता है क्या आप हम डब्ल्यूपीआई को जारी नहीं करते हैं? तो देखिए ये क्वेश्चन है, बहुत से लोग होते हैं गलत कर देते हैं। देखिए डब्ल्यूपीआई अब भी जारी तो होता है, देखिए जारी अब भी होता है डब्ल्यूपीआई, भले ही हम 2014 से जो आरबीआई का मुख्य सूचकांक है वो सीपीआई हो गया। तो अब क्या है, जो आरबीआई अपनी पॉलिसीज निकालती है वो किसके आधार पर निकालती है, इसके आधार पर निकालती है। लेकिन अभी भी दोनों इंडेक्स जारी किए जाते हैं और पहले भी दोनों इंडेक्स जारी किए जाते थे जब 2014 से पहले आरबीआई डब्ल्यूपीआई को अपना मुख्य सूचकांक बनाई हुई थी। ओके, तो पहले भी सीपीआई जारी होता था, अब सीपीआई प्रमुख हो गया तो अब डब्ल्यूपीआई भी जारी होता है। ओके, तो पहले भी दोनों जारी होते थे, अब भी दोनों जारी होते हैं, बस फर्क इतना है कि आरबीआई अब इसका उपयोग करने लगी। ओके, तो इतनी चीज आपको समझ में आई। तो अब हम लोग बात करते हैं कि डब्ल्यूपीआई है इसके बारे में, फिर हम लोग बात करेंगे सीपीआई के बारे में। पहले हम लोग जान लेते हैं डब्ल्यूपीआई के बारे में। ओके, चलिए डब्ल्यूपीआई इसकी फुल फॉर्म होती है होलसेल प्राइस इंडेक्स। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिए। और इसको हिंदी में कहते हैं थोक मूल्य सूचकांक। ओके, थोक मूल्य सूचकांक। अब इसका मतलब क्या है, हमने डब्ल्यूपीआई क्यों लिखा है, क्योंकि हमें क्या निकालना है, इन्फ्लेशन रेट निकालना है, मतलब हमें इन्फ्लेशन की गणना करनी है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, अब देखिए मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ जिससे आपका एकदम जो अप्रोच है वो बन जाएगा। ओके, फिर हम लोग इसकी जो साइंटिफिक तरीका है उसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए इसमें क्या करा जाता है, अब मैं आपसे बोलूं कि आपको इन्फ्लेशन निकालना है तो आपको क्या करना होगा कि आप सारी वस्तुओं को तो ले नहीं सकते, तो जो इंपॉर्टेंट वस्तुएं हैं उनको ले लेंगे और उन्हीं का जो प्राइस होगा अप डाउन होगा उसी की गणना करके हम बता देंगे कितना इन्फ्लेशन। तो देखिए इसमें भी क्या किया गया, एक गवर्नमेंट ने क्या ली, एक टोकरी ले ली। ओके, टोकरी ले ली। अब मान लेते हैं इस टोकरी में उसने 100 वस्तुएं रख ली, 100 गुड्स रख ली। ओके, अब इन वस्तुओं में जो इनका प्राइस होगा, क्या होगा, इनका प्राइस होगा ये अप डाउन होगा। ओके, मतलब इनका जो प्राइस है वो हमेशा तो सेम रहेगा नहीं। ओके, अब इनके प्राइस में उतार चढ़ाव आएगा और इसी का जो औसत होगा, एवरेज निकल के आएगा, इसी एवरेज को जो हम क्या कहेंगे, इन्फ्लेशन कहेंगे कि इतना अब इन्फ्लेशन बढ़ गया है। ओके, तो आपको एक प्रोसेस समझ में आ गया। हमने एक टोकरी ली और उसमें 100 वस्तुएं रख ली। अब मान लेते हैं इन 100 वस्तुओं का 2019 में प्राइस सौ रुपये था। ओके, अब 2020 में, अब नेक्स्ट ईयर हम लोगों ने देखा इन्हीं वस्तुओं के लिए, अब नेक्स्ट ईयर हमने सबका प्राइस जोड़ा तो टोटल हमें प्राइस मिला दो सौ रुपये। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, तो हमें कितने का अंतर मिला यहाँ पर, हमें मिला सौ रुपये का अंतर मिला। ओके, यानी कि सौ रुपये की वृद्धि हो गई ना। वस्तुएं कितनी हैं, सौ वस्तुएं हैं, इन्हीं सौ वस्तुओं को ले जाती है गवर्नमेंट और 2019 में खरीदती है, तो उसे कितना खर्च करना पड़ा, सौ रुपये। और फिर इन्हीं वस्तुओं को उतनी ही क्वांटिटी में क्या करती है, दो दो हज़ार बीस में ले जाती है और उसे कितना जो रुपए खर्च करने पड़े, दो सौ रुपये खर्च करने पड़े। यानी कि उसे कितने ज़्यादा रुपए खर्च करने पड़े 2020 में, 2019 की तुलना में सौ रुपये ज़्यादा खर्च करने पड़े। ओके, तो हम कहेंगे जो इन्फ्लेशन है वो कितना हो गया, डबल हो गया है, दो गुना हो गया है। ओके, यानी कि सौ परसेंट की दर से इन्फ्लेशन रेट बढ़ा है। ओके, तो इन्फ्लेशन रेट इस तरह से हम लोगों ने लिखा लिया। अब देखिए जो इसका साइंटिफिक तरीका है जो गवर्नमेंट यूज करती है वो कैसा है, चलिए हम लोग उसकी बात कर लेते हैं। जो रियल बास्केट है, रियल टोकरी है, वो इस तरह की दिखाई देगी। हम लोगों ने माना था कि सौ वस्तुएं रखी थी, लेकिन गवर्नमेंट ने सौ नहीं रखी हैं। उसने जो मेन मेन गुड्स थी यानी कि वस्तुएं थी वो कितनी रखी हैं, छः सौ सत्तानवे रखी हैं। ओके, तो इतनी वस्तुएं उन्होंने रखी हैं और इसको टोकरी को उन्होंने तीन भागों में बांटा है। इस तरह से आप देख सकते हैं कितने भागों में बटी हुई है, तीन भागों में। तो फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड। ओके, इस टोकरी को कितने भागों में बांट दिया, तीन भागों में बांट दिया। और पहले को नाम दे दिया प्राइमरी गुड्स, यानी कि इसमें जो प्राइमरी गुड्स प्राथमिक वस्तुएं थी, प्राथमिक वस्तुएं थी इसमें रख दी। और दूसरे में क्या रख दिया उसने, विनिर्मित वस्तुएं, मतलब मैन्युफैक्चर्ड जो गुड्स होती हैं, जो कारखानों में जिनका निर्माण होता है उन्हें रख दिया। ओके, विनिर्मित वस्तुओं को रख दिया। अब तीसरे में जैसे कि इसमें ऊर्जा हो गया, एक तरह से आप कह सकते हैं इसमें ऊर्जा वाली चीजें रख दी। ओके, अब देखिए पहले में कौन कौन सी चीजें आती हैं जो प्राइमरी गुड्स हैं, इसमें जैसे कि अनाज हो गया, फल हो गया, सब्जी, और जिन चीज़ों का हम डायरेक्ट उपभोग करते हैं ऐसी चीज़ों को रखा गया है प्राइमरी गुड्स में। तो इस तरह से पूछा जाता है कि प्राइमरी गुड्स में कौन कौन सी चीज़ें रखी गई हैं। वो ऐसे ऑप्शन देगा कि फल, रासायनिक और ऊर्जा। तो आपको बताना पड़ेगा कि जो प्राइमरी गुड्स हैं उसमें हमने फल को रखा है, तो ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर ठीक हो जाएगा। ओके, तो इसी तरह से वो पूछ सकता है कि प्राइमरी गुड्स में हमने कितनी वस्तुओं को शामिल किया, तो 117 वस्तुएं। ओके, जो प्राथमिक वस्तुएं हैं उसमें हमने कितनी वस्तुओं को शामिल किया है, 117। और इसी में जो मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं इनमें कौन कौन सी आती है, जैसे कि धातु, रसायन हो गए, इसके जो फर्टिलाइजर होते हैं वो इसी में रखे गए। इसके अलावा जैसे टीवी, फ्रिज, कार, जो मशीनरी होती हैं वो इसमें रखी गई हैं। अब देखिए इनका भार सबसे ज़्यादा है इस टोकरी में, इनका भार सबसे ज़्यादा आप देख सकते हैं कि पाँच वस्तुओं को अकेले कौन सी वस्तुएं हैं, विनिर्मित वस्तुएं हैं। विनिर्मित वस्तुओं का जो भार है वो सबसे अधिक है। अब देखिए UPSC जो क्वेश्चन करता है वो इसी तरह से करता है कि जो डब्ल्यूपीआई की बास्केट में सबसे ज्यादा भार किसका है, तो सीक्वेंस भी पूछ लेता है, तो आपको ऐसे देगा विनिर्मित वस्तुएं, प्राथमिक वस्तुएं, ऊर्जा, फिर इस तरह से देगा, तो आपको क्रम देखना होगा, जैसे आरोही अवरोही क्रम पूछ सकता है, तो आपको ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे ज्यादा भार किसका है, इसका है। दूसरे नंबर पे भार किसका है, इसका, और तीसरे में 16 सिर्फ रखी गई हैं ऊर्जा वाली चीजें। ओके, तो इनको आपको ध्यान रखना है। और तीसरे वाले में जैसे कि लुब्रिकेंट, पावर फ्यूल, जैसे कि एलपीजी हो गया वो इसमें आता है, विद्युत हो गई, इलेक्ट्रिसिटी वो इसमें आती है, कोयला, गैस और जो ईंधन होता है, जितनी भी तरह का ईंधन होता है वो सब इसमें रखा गया है। तो आप लोग इसमें समझ गए होंगे। अब देखिए इसमें आपको एक बात देखने को मिलेगी, यहाँ पर टोटल इतनी वस्तुएं हैं, तो आपके दिमाग में ऐसा क्या क्वेश्चन आ सकता है कि ये हमेशा इतनी ही रहती हैं, क्या इसमें संशोधन नहीं होता है या गवर्नमेंट इसमें संशोधन नहीं कर सकती है? तो ऐसा नहीं है, इसमें संशोधन होता है, लेकिन इसमें संशोधन कब होता है, 5 साल के बाद और 10 साल से पहले हो जाना चाहिए। इसका क्या मतलब हुआ, जैसे अभी इसमें कब संशोधन हुआ है, 2017, मई 2017, ये आप लोग लिखना चाहते हैं तो लिख लें, यहाँ पर मैंने नोट नहीं किया है, मई 2017 में इसमें संशोधन हो चुका है। अब देखिए इसमें संशोधन कब हुआ, मई 2017 में। अब गवर्नमेंट चाहती है इसमें हम संशोधन करना चाहते हैं तो वो कब कर, कर सकती है, अब वो सिर्फ संशोधन कर सकती है 2022 के बाद। क्यों? क्योंकि इसमें हमने 5 ईयर ऐड कर दिए, यानी कि गवर्नमेंट 5 सालों तक इसमें कोई भी संशोधन अमेंडमेंट नहीं कर सकती, यानी कि जो ये वस्तुएं हैं इनको कम या ज़्यादा नहीं कर सकती है। ओके, इन वस्तुओं को कम या ज़्यादा नहीं कर सकती है। अब गवर्नमेंट 2022 के बाद और 2027, 2027 इस बीच में उसे संशोधन करना ही करना है। ओके, अब वो कब कर सकती है, 2022, 23, 24, 25, 26, 27, इस बीच में उसे संशोधन करना है। अब कोई गवर्नमेंट है, मान लेते हैं यहाँ पे आप गवर्नमेंट है, आप चाहते हैं कि अब मैं संशोधन करना ही नहीं चाहता, तो ऐसा नहीं है, आप मजबूर हैं, आपको इसमें संशोधन करना होगा, भले ही आप इसमें कम करिए वस्तुएं या फिर ज़्यादा करिए। ओके, अब देखिए हम लोग इसकी कुछ बातें कर लेते हैं जो इम्पोर्टेंट विशेषताएं हैं इसकी, कि इसमें सिर्फ वस्तुओं को रखा गया है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि डब्ल्यूपीआई है, इसमें सिर्फ गुड्स को रखा गया है, मतलब वस्तुओं को रखा गया है, इसमें जो सेवाएं हैं, सर्विसेज हैं, उनको शामिल नहीं किया गया है। इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है। अब क्या होता है इसमें, क्या होता है, जो वस्तुएं होती हैं इसी के मूल्य में जो परिवर्तन होता है उसी को हम लोग देखते हैं। ओके, और अगर हम बात करें कि इसके आंकड़े कितनी बार प्रकाशित किए जाते हैं, कि आपके दिमाग में ऐसा आ सकता है कि आखिर जो आंकड़े हैं, मतलब जो डेटा है, वो कितनी बार एक साल में वन ईयर में कितनी बार प्रकाशित किया जाता है? तो ये पर मंथ किया जाता है, मतलब हर महीने ये प्रकाशित किया जाता है। अब आपके दिमाग में आ सकता है कौन प्रकाशित करता है, अब ऐसा तो है नहीं कोई व्यक्ति प्रकाशित करता होगा, तो इसे वाणिज्य मंत्रालय यानी कि जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है वो प्रकाशित करता है। यानी कि जो डाटा है, डाटा रिलीज कौन करता है, वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स करता है। इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है कि डब्ल्यू पी आई का जो डेटा है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, तो आप जाइए वाणिज्य मंत्रालय की साइट पे जाइए, वहाँ आपको देखने को मिलेगा। ओके, और देखिए प्रॉफिट है, इसके प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट के बारे में आपको बाद में बताऊंगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए इसमें एक वर्ड आता है स्वीकफ्लेशन, इसके बारे में अच्छे से समझिए, कई बार पूछा जाता है कि स्वीकफ्लेशन क्या है। अब देखिए ये बास्केट है, इसमें इतनी सारी वस्तुएं हैं। अब मान लेते हैं इसमें कुछ ऐसी वस्तुएं होती हैं जिनका प्राइस बहुत तेजी से ऊपर जाता है, ओके, और इसमें कुछ ऐसी भी वस्तुएं होती होंगी जिनका प्राइस नीचे आता है। देखिए आप लोगों ने देखा होगा कि मार्केट में कभी कभार आप अगर एग्जांपल दूं तो टमाटर का प्राइस सस्ता हो जाता है और प्याज महंगा हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, हर महीने कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जिनका प्राइस तेजी से ऊपर जाता है और कुछ ऐसी वस्तुएं होती हैं जिनका प्राइस तेजी से नीचे आता है। तो क्या होता है, मानते हैं कि जो कुछ वस्तुएं थी उन्होंने सौ रुपये इस टोकरी में बढ़ा दिए और कुछ ऐसी वस्तुएं थी उन्होंने पचास रुपये कम कर दिए, तो टोटल कितना होगा, टोटल इसका आएगा निकल के पचास रुपये ना। तो ये कैसी अवस्था हो गई, कुछ वस्तुएं हैं वो प्राइस को ऊपर ले जाने की सोच रही हैं, कुछ वस्तुएं हैं वो उसको नगण्य कर दे रही हैं। तो एक तरह से खींचातानी वाली अवस्था हो गई ना, खींचातानी वाली अवस्था हो गई। इसी को नाम दे दिया गया स्वीकफ्लेशन, मतलब इसी खींचातान को क्या कहते हैं, स्वीकफ्लेशन कहते हैं। जैसे कि कुछ वस्तुएं होती है वो प्राइस को ऊपर ले जाती हैं, कुछ वस्तुएं होती हैं वो नीचे ले जाती हैं। तो इसका जो टोटल आता है वो क्या होता है, वो इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। तो इसी अवस्था को क्या बोला, स्वीकफ्लेशन बोला। ओके, तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बात, बात करते हैं कि मुद्रास्फीति की गणना कैसे होती है। गणना में देखिए कई फार्मूले यूज किए जाते हैं, जैसे कि ये किस फार्मूले पर आधारित होता है, ये लेस्वियर फार्मूले पर आधारित होता है। इसका क्या मतलब है, मतलब अगर हमें अभी हम लोग दिसंबर में चल रहे हैं, दिसंबर 2020 में, हमें दिसंबर 2020 का जो इन्फ्लेशन निकालना है, तो मानते हैं कि पेपर में आया इस महीने का इन्फ्लेशन एग्जाम्पल के लिए दो परसेंट है, तो ये दो परसेंट किसके अपेक्षा है, क्या पिछले महीने की अपेक्षा है, नवंबर 2020 की अपेक्षा है? ऐसा नहीं है। ये किसकी अपेक्षा निकाला जाता है, ये निकाला जाता है लास्ट ईयर के जो दिसंबर होता है, दिसंबर महीना ही होगा लेकिन लास्ट ईयर इसका जो कंपेयर किया जाता है वो कौन से वर्ष से किया जाता है, लास्ट महीने के उसी महीने से। ओके, लास्ट वर्ष होता है उसी महीने से इसके कंपेयर किया जाता है, तो ये इन्फ्लेशन रेट होगा, इसकी अपेक्षा दो परसेंट बढ़ गया। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि हमें नवंबर 2020 का 2020 का इन्फ्लेशन निकालना है, क्या निकालना है, इन्फ्लेशन, तो ये हम कैसे निकालेंगे, इसकी कंपेयर कहाँ से करेंगे, हम इसको कंपेयर करेंगे नवंबर 2019 से। ओके, तो मैं आपसे पूछता हूँ, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, अगर हमें अक्टूबर अक्टूबर 2019 का इन्फ्लेशन निकालना है तो हम इसे किसके कंपेयर में निकालेंगे? ओके, तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। देखिए कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे तो मुझे पता चलेगा कौन लोग वीडियो देखते हैं, जिससे मैं क्या होगा कि उन्हें एक्स्ट्रा भी टाइम दे पाऊंगा। अब देखिए कोई इस वीडियो को नहीं देखा और फिर मुझसे पूछ रहा है कि सर ये मैन्युफैक्चर्ड गुड्स क्या होता है या फिर स्विकफ्लेशन क्या होता है और लेस्पियर फार्मूला क्या होता है, तो मुझे समझ में आएगा ना कि आपने वीडियो कंप्लीट देखी है फिर भी आपको समझ में नहीं आया, तो मैं आपको समझाऊंगा। और ऐसे ही कोई पूछने लगा तो मुझे कैसे पता चलेगा उसने वीडियो देखा ही नहीं, वो मुझसे बार बार पूछ रहा है, तो मेरा भी टाइम बर्बाद होगा और आपका भी। तो ऐसे लोगों को मैं अलग कर देता हूँ, आप लोगों को पता है, तो आप लोग कमेंट ज़रूर से ज़रूर करिए। ओके, और देखिए इसके लिए आधार वर्ष, तो आपको समझ में आ गया जो लेस्पियर फार्मूला है वो क्या है कि हम जिस महीने का इन्फ्लेशन निकालते हैं उसकी तुलना किससे करते हैं, लास्ट ईयर के उसी महीने से करते हैं, तो इसी को क्या कहते हैं, लेस्पियर फार्मूला कहते हैं। और इसके लिए आधार वर्ष, देखिए हम लोग जो इन्फ्लेशन निकालते हैं इसके लिए कोई बेस ईयर तो हमने निर्धारित किया होगा जहां से हम इसकी तुलना कर सकें, तो इसके लिए हमने बेस ईयर कौन सा निर्धारित किया, ग्यारह बारह। ये देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान रख लीजिए लीजिए कि जो डब्ल्यू पी आई है इसके लिए हमने आधार वर्ष यानी कि बेस ईयर हमने 2011-12 निर्धारित किया है। और इसमें जो इनडायरेक्ट टैक्स का जो हिस्सा होता है उसको शामिल नहीं किया जाता है, यानी कि जो इनडायरेक्ट टैक्स है, जो इनडायरेक्ट टैक्स है इससे अगर इस बास्केट में प्राइस ऊपर नीचे जाते हैं तो इसका प्रभाव पड़ेगा, तो इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। इनडायरेक्ट टैक्स से अगर जो वस्तुओं का प्राइस ऊपर नीचे जाता है तो इसका प्रभाव इसमें देखने को नहीं मिलेगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, इसको आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। इस बात को आपको ध्यान रखना है कि जो डब्ल्यू पी आई है इसमें इनडायरेक्ट टैक्स होता है, अप्रत्यक्ष कर होता है, उस हिस्से को शामिल नहीं किया जाता है, यानी कि उस हिस्से का जो प्रभाव होता है, अप्रत्यक्ष कर का प्रभाव होता है, वो डब्ल्यू पी आई की बास्केट पे नहीं पड़ता है। ओके, अगर हम इसकी समस्याओं की बात करें तो समस्याएं क्या हैं कि जो हम देखिए, अब मैं यहाँ पर एक आपको बात बताऊं इसको सबको क्लियर करके। देखिए जो इतनी सारी वस्तुएं हैं, ओके, इन वस्तुओं को हम प्राइस लेते हैं, लेकिन प्राइस हम कहाँ से लेते हैं जा करके, प्राइस हम लेते हैं जो थोक बाजार है वहां से लेते हैं जा करके। कहाँ से लेते हैं, थोक बाजार से। इसका मतलब क्या हुआ, थोक बाजार का मतलब जैसे कि मंडी, देखिए मंडी होता है वहां पर जो वस्तुओं का प्राइस होता है वो थोक लेवल पे मिलता है। आप ऐसे बड़ी-बड़ी मंडियों में जाएंगे तो वहां पर आपको ऐसे नहीं मिलेगा कि ढाई सौ ग्राम चीज़ दे दो, सौ ग्राम दे दो, ऐसा नहीं होता है। वहां पर ट्रकों से सामान उतरता है। ओके, तो जो मंडी है वहाँ पर जो प्राइस होते हैं वो होलसेल के रेट पे होते हैं। अगर आप लोग मार्केट करते होंगे तो आपको समझ में आता होगा कि जो दुकानदार होते हैं वो लोग जो जिस प्राइस पर वस्तुओं को लेके आते हैं उसी को कहते हैं होलसेल। अब देखिए इस मंडियों से सामान कौन उठाते हैं? जो दुकानदार होते हैं, शॉपकीपर होते हैं। ओके, और इन शॉपकीपर से हम लोग जा करके सामान लेते हैं। ओके, तो देखिए इसमें जो प्राइस लिए जाते हैं, कोई ना कोई तो प्राइस लिया जाता होगा ना, तो ये प्राइस कहाँ से लिया जाता है? ये थोक बाजार से लिया जाता है। इसी का, इसीलिए इसका नाम रख दिया गया है होलसेल प्राइस इंडेक्स। इसके नाम में ही सब कुछ छिपा हुआ है। होलसेल प्राइस इंडेक्स का मतलब है इसमें जो हम प्राइस लेते हैं जा करके वो होलसेल से लेते हैं, ना कि एमआरपी से। जो हम लोग वस्तुओं को उपभोग करते हैं वो किस पे करते हैं? एमआरपी पर। ओके, एमआरपी होता है, इसको हिंदी में कहते हैं खुदरा मूल्य, खुदरा मूल्य। ओके, हम लोग जो वस्तुओं का उपभोग करते हैं वो किस पे करते हैं? एमआरपी पे करते हैं। जैसे आपने देखा होगा जो एमआरपी होता है उस पे पड़ा हुआ होता है, किसी भी पैकेज पर आप देखेंगे तो पीछे एमआरपी पड़ा होगा। तो हमें जो चीज़ें मिलती हैं वो किस पे मिलती हैं? एमआरपी पे मिलती हैं। लेकिन जो दुकानदार होते हैं वो भी एमआरपी पे लाते होंगे क्या? जैसे मानते हैं जो एमआरपी है वो दस रुपये है और वो हमें दस रुपये में लाकर ही दे देगा क्या? तो उसको प्रॉफिट कहाँ हुआ? जब उसे प्रॉफिट नहीं होगा तो वो अपनी दुकान बंद करके घर ही पर बैठेगा, इससे अच्छा। तो क्या होता है, उन्हें एमआरपी पे चीज़ें नहीं मिलती। एमआरपी पे कौन खरीदता है? हम लोग खरीदते हैं। ओके, इन्हें एमआरपी से कम मिलता है। और देखिए यहाँ पर एक अच्छी बात होती है कि आप मंडी के स्तर पर जाएंगे तो यहाँ पर प्राइस में वेरिएशन कम मिलेगा। अब देखिए जब हम सीपीआई पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आएगा, क्योंकि इस पर हम बहुत ही विस्तृत में बात करने वाले हैं कि अगर हम एक जगह पर जैसे कि फुटकर में चीज़ें खरीदते हैं तो उनके प्राइस में बहुत ज़्यादा वेरिएशन होता है, लेकिन मंडी स्तर पर ऐसा नहीं होता है। आप देखिए जो इसमें जो मूल्य होते हैं, मूल्यों में परिवर्तन होता है वो थोक बाजार के स्तर पर होता है, लेकिन हम लोग उपभोग कहाँ करते हैं? एमआरपी पे करते हैं। इससे क्या प्रभाव पड़ता है कि उपभोक्ता का जो इन्फ्लेशन का प्रभाव होता है वो रियल हमें नहीं पता चल पाता है। जो इन्फ्लेशन है उसका रियल इम्पैक्ट हम लोगों को नहीं पता चल पाता है, जिससे जो आरबीआई है और जो बैंक है, सॉरी आरबीआई है और सरकार है, ये अपनी जो नीतियां बनाती हैं और उन्हें क्रियान्वित करती है वो इफेक्टिव रूप में नहीं कर पाते, जिससे हमारे देश का जो विकास है, हमारे देश का विकास है ये प्रभावित होता है। ओके, और इसमें सिर्फ दूसरी बात क्या है, इसमें सिर्फ गुड्स को रखा गया है, सिर्फ वस्तुओं को रखा गया है, इसमें सर्विसेज को शामिल नहीं किया गया है। देखिए जो ये बास्केट है इसमें सेवाओं को शामिल नहीं किया गया, तो सेवाओं को शामिल नहीं किया गया है तो ये कौन सी बड़ी समस्या है? आपको ऐसा लग सकता है कि ये कौन सी बड़ी समस्या है, हमने सिर्फ वस्तुओं को रखा। ये समस्या इसलिए है क्योंकि हम लोगों की जो आय होती है, मतलब जो हमारी इनकम होती है, इसका बहुत बड़ा हिस्सा इसका बहुत बड़ा हिस्सा हम कहाँ खर्च करते हैं, सर्विस सेक्टर पे करते हैं। सर्विस सेक्टर का मतलब कैसा हो गया, हम हेल्थ पर बहुत सारा खर्च करते हैं, जो हेल्थ में जो हम खर्च करते हैं वो किसमें आता है, वो सर्विस सेक्टर में आता है। हम लोग एजुकेशन पे बहुत बड़ा हिस्सा अपनी आय का, इनकम का खर्च कर देते हैं, ये भी किसमें आता है, ये सर्विस सेक्टर में आता है। हम लोग जैसे कि इंटरनेट यूज़ करते हैं और जो कॉल्स का यूज़ करते हैं तो मोबाइल में हम लोग रिचार्ज कराते हैं, ये भी किसमें आता है, ये भी सर्विस सेक्टर में आता है। हम लोग घूमने जाते हैं या फिर सिनेमा हॉल्स में जाते हैं या फिर कहीं टूर पे जाते हैं या फिर हम लोग जैसे कि यात्रा कर रहे हैं तो इसमें हम टिकट लेते हैं, ये सब किसमें शामिल है, ये सब सेवाओं में शामिल है। तो हम अपनी आय का मानते हैं कि 50% हमने कहाँ खर्च कर दिया, सेवाओं पर खर्च कर दिया। और अगर सेवाओं का मूल्य ऊपर नीचे जा रहा है तो इस बास्केट में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, बल्कि अगर सेवाओं का अगर प्राइस ऊपर जाएगा तो हमारी इनकम पर बैड इम्पैक्ट पड़ेगा ना, नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा ना। लेकिन इसके द्वारा अगर हम इन्फ्लेशन निकालेंगे तो इसमें तो हमें पता चलेगा कि कोई परिवर्तन नहीं आया, बल्कि हमारे ऊपर क्या होगा, परिवर्तन आएगा, हमारी इनकम कम होगी सेवाओं के बढ़ने से। लेकिन यहाँ पर इन्फ्लेशन क्या रहेगा, समान रहेगा, बराबर रहेगा। क्यों? क्योंकि इसमें सेवाओं को शामिल नहीं किया गया है, क्योंकि इस बास्केट में सेवाओं को शामिल नहीं किया गया है और सेवाओं के प्राइस बढ़ने से तो अगर इसमें सेवाएँ शामिल भी नहीं की गई हैं और इनका प्राइस भी बढ़ रहा है तो इस पर इम्पैक्ट पड़ेगा क्या, नहीं। तो इस बास्केट के द्वारा अगर हम इन्फ्लेशन निकालेंगे तो इससे क्या होगा, हमें रियल इन्फ्लेशन नहीं पता चलेगा। तो इसीलिए इसकी एक और समस्या है कि इसमें सिर्फ वस्तुओं को शामिल किया गया, सर्विसेज को नहीं। तो इसीलिए हम क्या लेके आए हैं, हम लोग सीपीआई लेके आए हैं। ओके, जो ये सारी समस्याएँ आपको देखने को मिल रही हैं, इनको दूर करके हमने सीपीआई लेके आए हैं और उनमें इन समस्याओं का समाधान किया है। और साथ में हम लोगों ने क्या किया है, यहाँ पर जो विनिर्मित वस्तुओं का भार है वो बहुत ज़्यादा है। अब देखिए इसका क्या मतलब है भाई, विनिर्मित वस्तुओं का भार ज़्यादा कर दिया तो इसमें कौन सी बुराई होगी। देखिए विनिर्मित वस्तुएँ आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा यही है। ओके, देखिए 564 केवल यही है। अब इससे क्या होता है, जैसे कि आप लोग देखते हैं जो टीवी हो गया, फ्रिज हो गया, कार हो गया। अब आप क्या सुबह दोपहर शाम भोजन की तरह टीवी खरीद के लेके आते हैं? नहीं ना। आप फ्रिज क्या डेली खरीद के लेके आते हैं सुबह शाम दोपहर? नहीं ना। आप एक बार खरीद फ्रिज खरीद लेते हैं और इसका पाँच पाँच से दस साल तक यूज़ करते हैं। इसी तरह टीवी हो गई, एक बार ले आते हैं और लॉन्ग टाइम के लिए इसको यूज़ करते हैं। कार ले आते हैं, आप इसको लॉन्ग टाइम तक यूज़ करते हैं। और इससे क्या होता है, अगर मानते हैं जो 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 यहाँ पर आप देखते हैं मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं, इनका प्राइस है वो बढ़ता है या फिर कम हो जाता है मानते हैं। ओके, इनका प्राइस कम हो गया। और दूसरा क्या हुआ, प्राइमरी गुड्स हैं, इनका प्राइस है बढ़ रहा है। ओके, अब क्या होगा, इनका प्राइस बढ़ रहा है लेकिन भार किनका है, इनका ज़्यादा है। भार किसका ज़्यादा है, मैन्युफैक्चर्ड गुड्स का ज़्यादा है। तो क्या होगा, इनका प्राइस नीचे जाने के कारण हमारे पास जो टोटल निकलेगा उसमें दिखेगा डब्ल्यू डब्ल्यू पी आई के द्वारा जो इन्फ्लेशन है वो समान होगा, नॉर्मल होगा।
क्या होगा? जो इन्फ्लेशन होगा वो नॉर्मल होगा। लेकिन क्या होगा, हम अपनी आय का सबसे ज़्यादा खर्च कहाँ करते हैं? प्राइमरी गुड्स पर करते हैं। कहाँ करते हैं? सबसे ज़्यादा खर्च करते हैं प्राइमरी गुड्स के ऊपर। तो हमारी जो आय होगी, आय पर तो हमारे नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा ना, नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, इससे क्या होगा, हमारे पास जो अधिशेष है, जो सरप्लस है, वो कम बचेगा। सरप्लस है वो क्या होगा, कम बचेगा, जिससे क्या होगा, हम लोगों के ऊपर देखिए भार बढ़ता जा रहा है। लेकिन इसके द्वारा आरबीआई को पता चल रहा है, डब्ल्यूपीआई के द्वारा आरबीआई को पता चल रहा है कि जो उपभोक्ता है उस पर कोई प्रभाव भी नहीं पड़ रहा है। तो क्या होगा, आरबीआई अपने अच्छे से नीतियां निकाल पाएगी? जब अच्छे से वो नीतियां नहीं निकाल पाएगी तो क्या हमारे देश का विकास हो पाएगा? ओके, तो इसीलिए एक समस्या ये थी कि जो विनिर्मित वस्तुएं थी इनका प्राइस ऊपर नीचे ज़्यादा था, तो ये सब कुछ डिसबैलेंस कर देती थी। बल्कि हमारा जो सबसे ज़्यादा हम अपनी आय है वो कहाँ खर्च करते हैं, प्राइमरी गुड्स के ऊपर करते हैं, इनके ऊपर तो कभी कभार ही करते हैं ना। तो इसीलिए क्या किया गया, सीपीआई लाया गया, तो उसमें इस वाले भाग को कम किया गया और इस वाले भाग को बढ़ाया गया। चलिए अब हम लोग देखते हैं सीपीआई के बारे में। ओके, अभी हम लोगों ने देखा डब्ल्यूपीआई के बारे में, अब हम लोग देखते हैं सीपीआई के बारे में। और इसमें जो समस्याएं थी वो इसमें दूर की गई होंगी। जैसे कि यहाँ पर हम जो प्राइस थे वो कहाँ से लेते थे, थोक बाजार से। यहाँ पर हम कहाँ लेंगे, एमआरपी पर लेंगे। ओके, और इसमें सिर्फ गुड्स थी, इनको शामिल किया गया था। और यहाँ पर हम लोग क्या कर देंगे, गुड्स एवं जो सर्विसेज हैं इन दोनों को शामिल कर लेंगे। और यहाँ पर क्या था, जो विनिर्मित वस्तुएं थी इनका भार अधिक था। ओके, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो प्राइमरी गुड्स होंगी इनका भार बढ़ा देंगे। तो यहाँ पर जो समस्याएं थी इनको दूर करके हम उन्हें क्या लेके आए, सीपीआई लेके आए। क्यों लेके आए, इससे इससे क्या हो, उपभोक्ता है उस पर इन्फ्लेशन का प्रभाव होता है, जो रियल इन्फ्लेशन का प्रभाव होता है वो पता चल पाए। ओके, क्यों, जिससे जो आरबीआई हो गया और जो गवर्नमेंट हो गई हमारी, ध्यान से सुनिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये अच्छे से अपनी जो योजनाएं हैं, योजनाएं अच्छे से क्या कर सके, एक तो बना सके जो योजनाएं हैं और दूसरा क्रियान्वित कर पाए। ओके, इम्प्लीमेंट अच्छे से कर पाए। अब जब ये दोनों चीज़ें अच्छे से करेगी तो क्या होगा, हमारे देश का विकास होगा, हमारा जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का गोल है वो हम अचीव कर पाएंगे, हम अपने देश में जो बेरोजगारी है, गरीबी है, ऐसी चीज़ों को दूर कर पाएंगे। इसीलिए हम क्या लेके आए, सीपीआई। क्यों? क्योंकि जिससे हम जो कंज्यूमर होता है उस पर जो इन्फ्लेशन का रियल इम्पैक्ट है वो जान सकें, जिससे आरबीआई और गवर्नमेंट अपनी जो योजनाएँ हैं वो इफेक्टिव रूप में बना सकें, ना केवल बना सकें बल्कि क्रियान्वित भी कर सकें। ओके, तो चलिए हम लोग अब देखते हैं सीपीआई के बारे में। सीपीआई की फुल फॉर्म होती है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको हिंदी में कहते हैं उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। ओके, उपभोक्ता मूल्य मतलब जो उपभोक्ता का मूल्य है उसी पर हम लोग इसमें प्राइस लेते हैं, मतलब एमआरपी पर। ओके, तो इसीलिए इसको नाम दिया गया उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, क्योंकि उपभोक्ता जिस मूल्य पर वस्तुओं और सेवाओं को खरीद रहा है उन्हीं को हमने लिया, इसीलिए इसको नाम दिया है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। देखिए, जो आप अगर किसी भी चीज़ का नाम देखते हैं, फुल फॉर्म देखते हैं, तो उसी में उसका जो रीज़न होता है, कारण होता है, वो छिपा हुआ होता है। तो इसीलिए नामों को अच्छे से देखिए, इनके फुल फॉर्म को याद रखिए, ये काफ़ी आपकी हेल्प करेगा। ओके, अब देखिए जो सीपीआई है इसके द्वारा हम लोग इन्फ्लेशन निकालते हैं, तो इसके लिए हम चार इंडेक्स जारी करते हैं, चार सूचकांक प्रकाशित करते हैं। ओके, जैसे हम चार सूचकांक क्यों प्रकाशित करते हैं? देखिए, हम इंडस्ट्रियल वर्कर हैं उनके लिए अलग से सूचकांक निकालते हैं, इसी तरह एग्रीकल्चर लेबर है उनके लिए अलग से निकालते हैं, जो रूरल लेबर है उनके लिए अलग से हम एक सूचकांक इंडेक्स निकालते हैं, इसी तरह जो शहरों में नॉन मैनुअल एम्प्लॉयज हैं उनके लिए अलग से सूचकांक निकालते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए हर जगह की कंडीशन अलग होती है। अभी हम लोग देखेंगे कि जो चीज़, जैसे कि जो ग्रामीण क्षेत्र में अगर हम ले लें, अगर वहाँ पर कोई सौ रुपये में अपना जीवन निर्वाह कर सकता है, वहीं हम जैसे मुंबई दिल्ली मेट्रो सिटी ले लें, क्या यहाँ पर वो सौ रुपये प्रतिदिन पर अपना जीवन निर्वाह कर सकता है? नहीं कर सकता, उसके लिए ज़्यादा खर्च करना पड़ेगा। तो एक मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि हर जगह के लिए अपने चैलेंज होते हैं, चैलेंजेस होते हैं और अपनी कुछ सीमाएँ होती हैं। तो हम इन्हीं चीज़ों के देखते हुए क्या किया हमने, अलग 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 क्षेत्रों के लिए अलग अलग से इंडेक्स निकाले। ओके, तो इसमें क्या करते हैं, जो सीपीआई है, अब इसके लिए भी हम लोग क्या करते होंगे, एक बास्केट लेते होंगे। जैसे हमने डब्ल्यूपीआई के लिए एक बास्केट लिया है, ऐसे ही हम सीपीआई के लिए भी एक बास्केट लेंगे। और इसमें क्या करेंगे, हमने उसमें सिर्फ गुड्स रखा था, इसमें हम लोग क्या कर देंगे, सर्विसेज को भी शामिल कर देंगे। ओके, जो उसमें चैलेंजेस थे वो इसमें दूर कर देंगे। चलिए हम डायरेक्ट इसमें टाइम बर्बाद नहीं करते, क्योंकि इन चीज़ों को मैं बता चुका हूँ। अब मैं आपको इसका डायरेक्ट जो रियल बास्केट है उसके बारे में दिखाता हूँ। ओके, इसका जो रियल बास्केट है वो कुछ इस तरह का आपको दिखाई देगा। अब देखिए इस बास्केट को, जैसे उस बास्केट को हमने कितने भागों में बांटा था, तीन भागों में। इस तरह इस वाले बास्केट को हम कितने भागों में बांटेंगे, छह भागों में बांटेंगे। ओके, देखिए इनका सीक्वेंस है यही रखिए, इसको आगे पीछे ना करिए। अब देखिए पहले में हमने क्या रखा है, खाद्यान्न और पेय पदार्थ रखा है। और देखिए इन चीज़ों का भार है इस बास्केट में सबसे ज़्यादा कर दिया है हम लोगों ने, क्योंकि सबसे ज़्यादा हम अपना खर्च कहाँ करते हैं, हमारी जो इनकम होती है, जो आय होती है सबसे ज़्यादा हम खर्च कहाँ करते हैं, इसी पर करते हैं ना। देखिए पहले आपने, अब देखिए इसको याद कैसे रखेंगे, पहले अपने आपने कुछ खाया पिया, खाने पीने के बाद पान सुपारी होती है। अगर आप लोग हमारे बिहार यूपी से होंगे तो आपको पता होगा कि पान सुपारी ना दो तो माना जाता है कि भाई खातिरदारी अच्छे से नहीं की मेहमान की, तो इसीलिए इसमें पान सुपारी तम्बाकू भी रख दिया। अब इंसान ने खा पी लिया, उसके बाद रहने का भी, भी तो व्यवस्था की जाए, मेहमान आया भाई उसके लिए रहने की कुछ व्यवस्था की जाए, तो इसीलिए नेक्स्ट इसमें क्या दे दिया, आवास। ओके, जो नेक्स्ट नेक्स्ट हिस्सा है इसका, उसमें क्या रखा गया है, हाउसिंग को रखा गया है, आवास को रखा गया है। अब इंसान के पास खाना भी हो गया, रहना भी हो गया, अब उसको क्या चाहिए, पहनने के लिए तो कुछ चाहिए, तो इसीलिए हमने इसमें जूता चप्पल रख दिया। इसमें बस नहीं होगा, वस्त्र होगा यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है, तो यहाँ पर क्या हो गया, जूता चप्पल। ओके, अब इसके अलावा उसे क्या चाहिए, ईंधन भी तो चाहिए, एनर्जी भी तो चाहिए, इसीलिए हमने पांचवें वाले भाग में क्या रख दिया, एनर्जी रख दिया, ईंधन। ओके, और इसमें देखिए सिक्स ए न्यू ऐड किया गया है। ये क्या है, कुछ हमने महत्वपूर्ण सेवाओं को इसमें शामिल कर दिया गया, जैसे कि दूरसंचार हो गया, परिवहन, चिकित्सा, शिक्षा, मनोरंजन, ये कुछ महत्वपूर्ण सेवाएं हैं, कुछ महत्वपूर्ण सेवाएं हैं, इनको भी शामिल कर दिया। क्यों? क्योंकि हम अपनी आय का एक महत्वपूर्ण हिस्सा कहाँ खर्च करते हैं, यहाँ पर। इससे क्या होगा, हमारी जो रियल, जो हमारे जो कंज्यूमर होता है उसका इन्फ्लेशन का जो रियल इम्पैक्ट होता है वो हम इससे निकाल सकते हैं, जिससे आरबीआई और गवर्नमेंट अपनी इफेक्टिव रूप में योजनाएं ना केवल बना सकती है बल्कि उनको क्रियान्वित भी कर सकती है। ओके, तो यहाँ पर आप लोगों को इतनी सारी चीज़ें समझ में आ गई। अब हम लोग बात करते हैं इसके बारे में, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसमें अभी चेंजेस हुआ है इसलिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए पहले जो जारी किए जाते थे वो चार सूचकांक पहले जारी किए जाते थे। सीपीआई फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर पहले जारी किया जाता था, और पहले जारी किया जाता था CPI for agriculture labour. Agriculture के जो लेबर होती है, जो कृषि क्षेत्र के जो लोग होते हैं, उनके लिए अलग से एक इंडेक्स जारी किया जाता था। इसी तरह सीपीआई फॉर रूरल लेबर है, उनके लिए एक अलग से इंडेक्स जारी किया जाता था, और सीपीआई यहाँ पर आई होगा, okay, CPI for urban and non manual employees थे, इनके लिए अलग से एक इंडेक्स जारी किया जाता था। लेकिन इन्हें क्या हुआ, इन तीनों को लास्ट वाले जो तीन हैं, देखिए जो मैंने रेड कलर से यहाँ पर लिखे हैं, इन तीनों को बंद कर दिया। ओके, अब आपके दिमाग में बात आ सकती है कि आखिर इन्हें कौन निकालता है, कौन यहाँ से डाटा से आकर के कलेक्ट करता है, तो आपके दिमाग में ऐसा आ सकता है ना। तो देखिए जो ऊपर के तीन हैं आपको यहाँ से दिखाई पड़ रहे हैं, इनको श्रम ब्यूरो था, ये डाटा कलेक्ट करता था और निकालता था। श्रम ब्यूरो किसके अंतर्गत आता है, श्रम मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है, श्रम ब्यूरो किसके अंतर्गत आता है, श्रम मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो आप लोग इसको लिख लीजिए। ओके, अब देखिए जो चौथा वाला था CPI for urban and non manual employees था, ये सीएसओ के अंतर्गत आता था। देखिए सीएसओ है, इसकी फुल फॉर्म होती है सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस होती है। ओके, सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस है, ये किसके अंतर्गत आता है, किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ये ministry of statistics and programme implementation के अंतर्गत आता है। लेकिन अब क्या है, इन तीनों को तो भाई बंद कर दिया गया है। ओके, तो इसकी जगह पर कुछ तो लाया गया होगा, चलिए हम वो भी देख लेते हैं। पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ओके, अब देखिए इन तीनों की जगह हमने तीन नए इंडेक्स जारी किए। तो अब टोटल कितने इंडेक्स जारी किए जाते हैं? एक तो ये जारी किया जाता है और दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, यानी कि <clears throat> अब भी चार इंडेक्स जारी किए जाते हैं, लेकिन जो ये तीन थे इनको समाप्त करके तीन अन्य हमने इंडेक्स निकाल दिए, जिन्हें कहते हैं CPI for urban, CPI for rural और सीपीआई फॉर कंबाइंड। अब इसका क्या मतलब है? देखिए हम लोग जाते हैं औद्योगिक क्षेत्र में जाते हैं और वहां से डाटा कलेक्ट करते हैं। हम कौन? श्रम ब्यूरो, क्योंकि इसका डाटा कौन कलेक्ट करता है? श्रम ब्यूरो। और एक और एक किसके अंतर्गत आता है? श्रम मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और कितनी औद्योगिक इकाइयों से जाकर के हम डाटा कलेक्ट करते हैं? हम 78 औद्योगिक इकाइयां हैं जिन्हें हमने चिन्हित किया है, यहाँ से जाकर के हम डाटा लेते हैं। और इसी के आधार पर जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज होते हैं, जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज होते हैं, उनका वेतन भत्ता होता है ना, वो यहाँ से ही जारी किया जाता है। इसी के आधार पर वेतन भत्ता निर्धारित किया जाता है। अब आप लोगों के लिए समझ में आ गया वेतन भत्ता कहाँ से निर्धारित किया जाता है, CPI for industrial worker. Okay, तो जो ए वाले हैं यहाँ से गवर्नमेंट का, जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज होते हैं उनका वेतन भत्ता यहाँ से निर्धारित नहीं किया जाता है। यह कई बार ये पूछा गया है, तो आपको ये इंपॉर्टेंट चीज़ है याद रखनी है। ओके, अब हम लोग बात करते हैं सीपीआई फॉर अर्बन। देखिए हम शहरों से जाकर के आंकड़े लेते हैं, यानी कि डाटा कलेक्ट करते हैं। कितने शहरों से? 310 सिटी ऐसी हैं जिन्हें हमने चिन्हित किया है और वहां से जाकर के हम डाटा कलेक्ट करते हैं। ओके, तो इसी तरह आपके दिमाग में आ सकता है कि सीपीआई फॉर रूरल है, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों से भी जाकर के हम डाटा कलेक्ट करते हैं। तो कितने ऐसे गांव हैं जहां से जाकर के हम डाटा कलेक्ट करते हैं? तो हम एक हज़ार एक सौ तिरासी ऐसे गांव हैं जहां से जाकर के हम डाटा कलेक्ट करते हैं। ओके, और हम कौन है यहाँ पर? हम का मतलब है यहाँ पर सीएसओ, क्योंकि आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि आखिर देखिए इसको तो सीएसओ करता था, इसे श्रम मंत्रालय करता था, अब ये नए तीन इंडेक्स जारी किए गए हैं, ये किसके अंडर में है? तो ये सीएसओ के अंडर में है। ओके, अब देखिए सीएसओ में एक बहुत बड़ा परिवर्तन अभी आया है 2019 में। गवर्नमेंट ने क्या किया है, सीएसओ यानी कि जो सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस था इसको एनएसएसओ, मतलब इस, मैंने इसको लिखा नहीं है क्योंकि अभी रिसेंटली चेंज हुआ है, तो एनएसएसओ है, इन दोनों को जोड़ दिया है, मतलब इन दोनों को मर्ज कर दिया है, इन दोनों का विलय करके एक नए विभाग का गठन किया है जिसे कहते हैं NSO. Okay, national statistics office कहते हैं। और एनएसएसओ की फुल फॉर्म होती है national sample survey office. Okay, तो इसको आपको ध्यान रखना है कि अब इन दोनों को क्या कर दिया है, मर्ज कर दिया है। अब देखिए इस तरह से पूछेगा वो अगर यहाँ पर सी एस ओ दिया क्वेश्चन में, ओके, तो आपको टिक कर देना सही ऑप्शन के रूप में। अगर उसने क्या किया, सी एस ओ की जगह एन एस ओ दिया, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एकदम बेधड़क होकर के आपको एन एस ओ लगाना है। लेकिन अगर उसने दोनों दे दिए, मतलब सी एस ओ भी ऑप्शन में दे दिया और एन एस ओ भी ऑप्शन में दे दिया, तो आपको यहाँ पर अलर्ट हो जाना है और आपको कौन सा टिक करना है, एन एस ओ आपको टिक करना है। क्यों? क्योंकि अब एन एस ओ और सॉरी सी एस ओ और एन एस ओ है, इन दोनों को मर्ज करके क्या बना दिया गया है, एन एस ओ। ओके, तो आपको किसको टिक करना है, इसी को टिक करना है, बेधड़क होकर के एकदम परेशान ना होइए और इसको लगाइए। तो आपको यहाँ पर ये चीज़ें समझ में आ गई। और आपको अब यहाँ पर एक कंफ्यूजन हो सकता है, C P I for combined है, यहाँ हम कहाँ जाकर के डाटा कलेक्ट करेंगे, तो इन दोनों का जो एवरेज होता है तो इसी को हम C P I for combined में करते हैं, क्योंकि ये संयुक्त है। ओके, यानी कि दोनों का जो भी एवरेज होगा, इन दोनों को मिलाकर के जो एवरेज होगा वो इसका डाटा हो जाएगा। अब इसके लिए आधार वर्ष कौन सा है, ग्यारह बारह। जो ये तीन नए इंडेक्स हैं, जो ये तीन नए इंडेक्स हैं, इनके लिए जो बेस ईयर हमने रखा है वो दो हज़ार ग्यारह बारह रखा है। देखिए, ओके, देखिए इन तीनों के लिए हमने जो आधार वर्ष है, बेस ईयर है, वो कौन सा रखा है, ग्यारह बारह। ये इंपॉर्टेंट आपको ध्यान रखना है। और जो डब्ल्यू पी आई है, डब्ल्यू पी आई है, उसके लिए भी आधार वर्ष कौन सा है, दो हज़ार ग्यारह बारह। लेकिन यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान रखनी है, C P I for industrial worker है, C P I for industrial worker है, इसके लिए आधार वर्ष अभी भी कौन सा है, दो हज़ार तेरह चौदह। देखिए आप इसीलिए गलत कर जाते, इसीलिए मैं इसको क्लियर करके दोबारा से समझाया। C P I for industrial worker जो इंडेक्स जारी किया जाता है उसके लिए आधार वर्ष अभी भी दो हज़ार तेरह चौदह है। और सभी के लिए, और जितने हैं W P I, C P I के जो अदर बचे हैं उन सब के लिए आधार वर्ष कौन सा है, दो हज़ार ग्यारह बारह। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए कोई भी चीज़ आती है तो उसमें चैलेंजेस तो होते ही होते हैं भाई। अब देखिए इसमें क्या था, इसमें जो, इसमें जो इतनी सारी वस्तुएं रखी गई हैं इनका प्राइस भी कहीं से लिया जाता होगा, तो ये कहाँ से लिया जाता है, एम आर पी, मतलब जो एम आर पी होता है जहाँ पर उपभोक्ता जाकर के उपभोग करता है जिस चीज़ का, जो वो पे करता है उसी को एम आर पी कहते हैं। तो वहाँ से डाटा कलेक्ट किया जाता है। तो इसमें समस्याएं क्या है, जैसे डब्ल्यू पी आई में कुछ समस्याएं थी, समस्याएं इसमें भी हैं। इसमें दो बड़ी समस्याएं हैं, कौन कौन सी आप यहाँ पर अच्छे से समझिए। देखिए यहाँ पर हम एग्जाम्पल लेते हैं सेब का। ओके, ये एक चौराहा है, इस चौराहे पर सेब है वो सत्तर रुपये के जी हो सकता है मिलता हो। ओके, लेकिन आप इसी शहर में दूसरे चौराहे पर जाएंगे और यहाँ पर जा कर के सेब खरीदेंगे तो हो सकता है यहाँ पर आपको सौ रुपये के जी सेब मिले। लेकिन अगर आप एक राज्य से दूसरे राज्य में या फिर एक शहर से दूसरे शहर में, यहाँ पर आपने कि सिर्फ सिटी बदली है, सिटी चेंज की है, इस सिटी में हो सकता है आपको ज़्यादा महँगा आपको सेब मिले, एक सौ बीस रुपये के जी मिले। लेकिन आप एक राज्य से दूसरे राज्य में जाएं, हो सकता है जो सेब है इसका प्राइस और बढ़ जाए, मतलब डेढ़ सौ रुपये के जी हो जाए। अब यहाँ से आप मेट्रो सिटी में चले जाएं, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, ऐसी बड़ी बड़ी सिटी में चले जाएं, तो यहाँ पर जो सेब है इसका प्राइस हो सकता है ढाई सौ रुपये के जी तक हो जाए। अब यहाँ पर समस्या ऐसी आती है, ये समझिए, यहाँ से गए जो सी एस ओ मान मान लेते गए, यहाँ पर जो व्यक्ति गया उसने एक जगह देखा सेब का प्राइस सत्तर रुपये के जी, तो कहीं पर दो सौ पचास रुपये किलो। अब वो सोच रहे हैं मैं इनमें से कौन सा डाटा लूँ यार, क्योंकि कहीं पर भी तो सेम नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पर प्राइस ले रहे हैं वो कहाँ पर ले रहे हैं जा करके, घर घर ले रहे हैं, मतलब एम आर पी पर ले रहे हैं, और एम आर पी पर प्राइस होते हैं उनमें वेरिएशन बहुत ज़्यादा पाया जाता है। अब यहाँ पर जो भी ऑफिसर जाता है वो कंफ्यूज हो जाता है, कहता है भाई मैं कौन सा लूँ। तो यहाँ पर ये बहुत बड़ा चैलेंज आ जाता है, समझिए ध्यान से, बहुत बड़ा यहाँ पर चैलेंज होता है कि हाँ यहाँ पर हम कौन सा प्राइस लें। अब वो समझिए यहाँ पर वो कहते हैं चलिए हम डेढ़ सौ रुपये के जी ले लेते हैं। अब डेढ़ सौ रुपये के जी उसने ले लिया प्राइस, और लेकिन यहाँ पर जो एक व्यक्ति है जो यहाँ पर रहता है जिसकी इनकम एक हज़ार रुपये है, और यहाँ पर भी एक व्यक्ति रहता है जिसकी इनकम एक हज़ार रुपये है, तो इसका जो सरप्लस है, इसे जो अपने खाने पीने में जो खर्च करना पड़ रहा है, क्या उसे भी इतना ही करना पड़ रहा होगा? नहीं, इसके पास सरप्लस कम बचेगा, जो सरप्लस होगा, अधिशेष होगा, कम बचेगा। क्यों? क्योंकि इस जगह पे चीज़ें महँगी हैं और इस जगह पे चीज़ें सस्ती हैं। तो एक बहुत बड़ा चैलेंज आ जाता है कि हम यहाँ पर कौन सा प्राइस लें। और ये देखिए हमारा देश बहुत बड़ा है, हमारे देश में बहुत विविधता है और हमारी चीज़ में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी भी है, तो यहाँ पर चैलेंज तो बना रहता है। और दूसरा चैलेंज क्या है कि आप हर सिटी में जा कर के आपको क्या करना है, प्राइस कलेक्ट करने हैं जा कर के, हर गांव-गांव जा कर के आपको प्राइस कलेक्ट करने हैं जा कर के। तो ये बहुत बड़ी समस्या है क्योंकि हमें हर महीने यहाँ पर आकर के आंकड़े जारी करना है और हर महीने जा कर के हमें इतनी सिटीज से इतने घर घर जा कर के डाटा कलेक्ट करना है, तो ये तो बहुत बड़ी समस्या होगी ना। तो पहली समस्या क्या है कि जो प्राइस है उनमें वेरिएशन बहुत होता है, और दूसरा क्या कि हम घर घर जा कर के या फिर हम दुकान दुकान जा कर के ये नहीं पता कर सकते कि किस वस्तु का कितना प्राइस है। इसके लिए हमें बहुत बड़े अमाउंट में निवेश करने की आवश्यकता है। और अगर हम प्राइस जान भी लेते हैं फिर ये बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न आ जाता है कि हम कौन सा प्राइस लें, इस इंडेक्स के लिए कौन सा प्राइस लें, क्योंकि कहीं पर प्राइस इतना कम है तो कहीं पर इतना ज़्यादा है, तो इसमें भी समस्याएं बनी हुई हैं। तो कोई भी चीज़ होती है देखिए उसमें समस्याएं बनी रहती हैं।
लेकिन क्या है, ये डब्ल्यू पी आई से ज़्यादा बेहतर है, जो डब्ल्यू पी आई है उससे ज़्यादा बेहतर है। हम मनुष्य हैं, हम सारी समस्याओं का हल निकाल लेते हैं, तो आप भी परेशान ना होइए। अगर आपके सामने कोई समस्याएं आती हैं उन्हें सॉल्व करिए और आगे बढ़ते रहिए। ओके, अगर आपको इसके बाद इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी कंफ्यूजन होता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें।